Hello friends, welcome to pro life. Friends, हमारे शरीर में कई तरह के मिनरल्स पाया जाता है, जैसे कि आप सोडियम, पोटेशियम, मैग्नीशियम, कैल्शियम, ये सारे चीज़ हमारे शरीर में प्रेजेंट है। ये हर चीज़ से हमको कोई ना कोई फ़ायदा ही मिलता है। आज एक ऐसे ही एक टॉपिक में लाया हूँ आपके लिए, जो कि हमारे शरीर में जो सोडियम की मात्रा कम होने पर हमारे शरीर पर दिखाता है, जिसको हम Hyponatremia बोलते हैं। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। आज के टॉपिक Hyponatremia. फ्रेंड्स, हमारे शरीर में जो सोडियम का काम है वो हमारे शरीर में जो मसल्स होता है, मसल्स और दिमाग में जो नस सब है उसको ये बेसिकली नियंत्रित करके रखता है। अगर सोडियम की मात्रा हमारे शरीर में कम हो जाता हो जाता है तो ये Hyponatremia का लक्षण हमको दिखाई देता है। तो सोडियम एक इलेक्ट्रोलाइट है जो हमारे शरीर में पानी की मात्रा यानी वाटर या आप, आप, आपको हाइड्रेट हाइड्रेट रखने में ये ज़्यादा ज़्यादातर मदद करता है। तो फ्रेंड्स, आप देखते हैं सोडियम की मात्रा हमारे शरीर में क्यों कम होता है। सोडियम का शरीर में कम होने का एक बड़ा रीज़न है आपका एज, एक बहुत बड़ा फैक्टर है। अगर आपका एज साठ साल से ज़्यादा है तो आपके शरीर में सोडियम की मात्रा या आपके जो मिनरल्स है उनकी मात्रा धीरे धीरे कम होने लगता है। यानी ये जो एज की रिगार्डिंग ये ये सारे प्रॉब्लम भी देखने को मिलता है। और एक जो नया प्रॉब्लम है आपको, जैसे कि अगर आप हाइपरटेंशन में पीड़ित है या डायबिटीज़ में पीड़ित है, इस कंडीशन में भी आपको Hyponatremia का लक्षण दिखाई देता है। क्योंकि जो डाययूरेटिक मेडिसिन है जिसको लेने से आप, आपके शरीर का जो सोडियम की मात्रा ये धीरे धीरे इसमें कम हो जाता है, जिसके कारण आपको Hyponatremia का लक्षण दिखाई देता है। और कुछ लक्षण है जैसे कि आप ज़्यादा वोमिटिंग हो रहा है या किसी डायरिया कंडीशन में है, डायरिया डायरिया अगर किसी को हो, हो रहा है, डायरियल कंडीशन में भी आपके शरीर में सोडियम का मात्रा कम हो सकता है, या ज़्यादा धूप के कारण आपके शरीर से ज़्यादा पसीना निकलने निकलने के वजह से भी आपको सोडियम के मात्रा कम हो कम होने का ज़्यादा चांसेस रहता है। तो ये जो जो पसीना निकलता है ये ज़्यादातर जो, जो आपको गर्मी के मौसम में ये ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो ये अगर किसी का Hyponatremia होता है किसी को, अगर उनके पास क्या-क्या लक्षण दिखाई देता है, चलिए हम देखते हैं। Hyponatremia में ज़्यादातर आपको नोजिया, वोमिटिंग ये सब होता है और short term memory loss, fatigue, आपको ज़्यादा कंफ्यूज कंफ्यूजन जैसा फील होगा, लॉस ऑफ एपेटाइटिस या मसल्स वीकनेस, इरिटेबिलिटी, ये सारे लक्षण आपको ज़्यादातर दिखाई देता है। इसमें ज़्यादातर आपका रिस्क फैक्टर होता है इसमें कि आपको कोमा या सीजर होने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है, या किडनी फेलियर होने का, या हार्ट हार्ट फेलियर होने का भी चांसेस इसमें ज़्यादा रहता है। तो फ्रेंड्स, ये एक इमरजेंसी कंडीशन है, इसमें आपको हॉस्पिटलाइजेशन होने का बहुत ज़्यादा चांसेस रहता है। अगर आपकी ये एक इमरजेंसी कंडीशन है, इसी में अगर आप देखते हैं तो पैथोलॉजिकल टेस्ट कुछ देखते हैं तो इसी में आपका यूरिन का इलेक्ट्रोलाइटिस आप चेक कर सकते हैं, आपका ब्लड में सोडियम का लेवल आप चेक चेक कर सकते हैं। तो ये होता है उसका पैथोलॉजिकल टेस्ट। अगर हम एक जनरल इंसान का sodium level देखें तो ये ज़्यादातर 135 से लेकर 145 मिली इक्विवेलेंट पर लीटर रहता है। अगर किसी आदमी को हाइपरनेट्रीमिया का कंडीशन दिखाई देता है तो उसी में ज़्यादातर ये 130 से ज़्यादा 135 से कम हो जाता है 135 से कम हो जाता है तो इंसान को हाइपरनेट्रिया नेट्रीमिया का कंडीशन ज़्यादातर देखने को मिलता है। तो फ्रेंड्स, ये था हाइपरनेट्रीमिया का जो आपका शरीर में सोडियम के लेवल के बारे में। इसमें जो हॉस्पिटलाइजेशन होने के बाद अगर आपको डॉक्टर बहुत सारा हेल्प करते हैं उसमें, आपके अगर शरीर शरीर में सोडियम का लेवल कम हो गया हो तो इसमें जो Treatment आता है, आप जनरली जो नाइन परसेंट एन एस होता है, यानी नॉर्मल सलाइन जो सोडियम क्लोराइड इसमें आता है, उसको आप ले सकते हैं और डेक्सट्रोज आप ले सकते हैं। इसको लेने से आपके शरीर में जो सोडियम का लेवल है ये धीरे धीरे इंक्रीज करता है और रिहाइड्रेशन थेरेपी आप उसमें दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये था थोड़ा तो फ्रेंड्स ये था जो हाइपोनेट्रीमिया कंडीशन का कुछ Treatment और कुछ रिस्क फैक्टर। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। अगर चैनल में नए हैं तो बेल बटन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लीजिए ताकि ऐसे ही हेल्थफुल वीडियो आपको मिलती रहे। स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए, धन्यवाद।